नमस्कार नमस्कार दोस्तो आज हम सुरू कर रहे हैं फीमेल रिपोड़क्टिव सिस्टम की यदि हम बात करें तो यह जो है इसको अपन स्टार्ट करते हैं यदि आपको हमारे वीडियो पसंद आ रहे हो तो आप इसको लाइक और सब्सक्राइब जरू करें ताकि आने वाले देवेरे वीडियो के बाड़े में आपको जानकारी मिल सके तो फीमेल रिपोड़क्टिव सिस्टमें क्या होता है वह हम आपको बताते हैं इसका हम एक डाइग्राम लेते हैं तो आपको पूरा समझ में आ जाएगा क्यान प्रूलों करूदर बहसले बेंक बजल सेटां यह है फिमेल रिपोड़क्टिव सिस्टम इसकी अधी हम बात करें फिमेल रिपोड़क्टिव सिस्टम की तो अपने इहां से इसको फोला सा बेखते हैं फोला सा इसको और बड़ा कर ले जाहें देखें यह है फिमेल रिपोड़क्टिव सिस्टम यदि फिमेल रिपोड़क्टिव सिस्टम की बात करें तो क्या क्या होता इसमें सबसे पहले कर बात करें तो फिमेल रिपोड़क्टिव सिस्टम में सबसे पहली होती है ओबरी सबसे दी महात्वों कोई चीज है तो वह है ओबरी क्या होती है इसमें दो ओबरी पाई जाती है कितने ओवरी पाई जाती है दो ओवरी पाई जाती है एक लेट ओवरी एक राइट ओवरी ओवरी के अंदर जो है वो ओवम का फॉर्मेशन होता है ओवरी के अंदर क्या होता है ओवम का निर्मान होता है ओवरी के अंदर ओवम बनते हैं और यह ओवम जो है वो रिलीज होते ह यह जो है इसको बोलते हैं पूरे को बोलते हैं ओबीडक्ट या फैलोपियन टूब भी हम कह सकते हैं यह ओबीडक्ट है या फैलोपियन टूब है तो यह ओबम यहां आता है और यह हम बात करें इस ओबीडक्ट का फैलोपियन टूब की यहां ओबम आया यह ओबम थोड़ा पीछे की और बढ़ता है यहां पर आता है यहां पर आता है ठीक यह फैलोपियन डूम में आता है ओबम जो है यहां से गया यह ओवीडक्ट है क्या है ओवीडक्ट है अभी अपन ओवीडक्ट की स्ट्रक्चर अलग से देखते हैं यह ओवीडक्ट है यहां से गई और यहां व क्यांकर करें यहां पर बात करें तो यहां पर व्व इस अंप्री मैं एक लैप्ठ होती होगर You गोप गई होता है इस औधिया को भोलते हैं आपको पता होना यहीं में यह उदिक ऑडिर दिन होता है जो MC होती है यानि menstrual cycle जो होती है उसके चौदवे दिन कौन से 14th day पर होता है ओब्यूलेष्न तो ओब्यूलेष्न जो है 14th day पर होता है यह ओब्यूलेष्न हुआ ओब्यूलेष्न होने के बाद जो ओबम निकला वो कहा चला जाता है इस ट्यूब में फैलोपियन ट्यूब में यहां सी यहां आता है यहां पर आया फैलोपियन ट्यूब में ठीक है अब मैं आपको यहां पर बताता हूं तो नंबर एक यदि कोई कहे कि फीमेल में तो हम हुमन फीमेल में दो अबरी पाई जाती है क्या पाई जाती है दो अबरी तो ओबरी के अंदर ओबरी से क्या होता है वह निकला और यह कहां आ गया यहां पर आने के बाद जो है यह यहां आ रहा है ठीक है यह फैलोपियन टूब में आ रहा है अब मैं आपको एक बात बता दूँ यह फैलोपियन टूब जो है इसको कहा जाता है फैलोपियन टूब य इसको कहते हैं ओबी डख्ट या फैलोपियन ट्यूब यह ओबी डख्ट है यह जो है इसको कहते हैं बैजाईना क्या कहते हैं बैजाईना इसको कहते हैं सर्विक्स क्या कहा जाता है यह जो दिख रहा है यह यूटेरस क्या है यूटेरस यह बैजाईना है यह सर्विक्स है औ इसको External Genitalia or Vastibule. External Genitalia. क्या कहते है? External Genitalia. ये जो है, इसको बोलते है, Clitoris. क्या कहा जाता है? Clitoris कहते हैं. ये Clitoris है. ये जो है Begyna है. Begyna के उपर, सामान वस्था में एक Membrane पाई जाती है और इस Membrane को बोलते है, Hyman Membrane. यह जो membrane दिख रही है इस membrane को कहा जाता है हाईमन membrane ठीक है अब हम बात करते हैं तो पहली बात Obrey से क्या हुए? Obum डिली हुए? Obum कहा आ गए? Obeduct में या इसी को हम कह सकते हैं phallopian tube क्या कह सकते हैं? phallopian tube ठीक है? phallopian tube में आए अब आपको पता है copulation के दोरान इस्पर्म यहां छोड़े जाते हैं कहां छोड़े जाते हैं यदि मालो फीमेल में कॉपूलेशन किया और कॉपूलेशन के दौरान मैथून किरिया के दौरान इस्पर्म कहां छोड़े जाते हैं बैजाईना में यह इस्पर्म यहां से मूब करते हुए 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 यहां पहुच जाते हैं और यहीं पर होता है fertilization कहां पर होता है sperm और ovum का मिलना क्या कहलाता है fertilization कहलाता है तो sperm और ovum का मिलना कहां होता है phallopian tube में यहां पर fusion होता है और यहां पर fertilization होता है तो question PMT या दूसरी अधर एक्जाम में या जो भी competitive एक्जाम है biology से सम्बंदित उसमें एक question पूछा जाता है पहला question तो पूछा जाता है कि ovulation कौन से दिन होता है यानि sperm और ovary से ovum कौन से दिन निकलता है तो answer आएगा चौधवे दिन, चौधवे दिन मतलब MC के 14th day में निकलता है जो MC 28 दिन की होती है उसमें 14 दिन का जो 14th day होता है उस समय ovulation होता है अंडोसर होता है यानि ovary से ovum बहार निकलता है जैसी ovum बहार निकलता है उसको कौन ग्रहन कर लेता है कौन ले लेता है यह अपनी obiducal, यह funnel या obiduct अब मैं आपको obiduct की भी structure तो पहला question की ovum का formation कहां होता है सबको पता है अंडा सय में, ovary में दूसरा question, ovum का release या ovum का बहार निकलना क्या कहलाता है ovulation ovary में ovum बनता जरूर है और उसके बाद वो फिक जाता है, बाहर फिक दिया जाता है ovary से उसको बलते है release of ovum, यह आपन कह सकते हैं, जो ovum का discharge होता है वो कहलाता है ovulation, तो ovum बहार आ गया, फिर क्या होता है, तीसरा जो होता है यहाँ पर ovum है, फिर यहाँ से sperm जाते है, बैजाईना में sperm छोड़े जाते है male के दोरा, male के दोरा जो population के दोराण sperm छोड़े जाते है वो यहाँ से होते हुए कहां पहुंचते हैं, यहाँ पर phallopian tube में तो phallopian tube में क्या होता है, fertilization तो तीन question, ovum का formation कहां है, ovary में दूसा question, ovum का जो ovulation होता है, ovum release होता है उसको क्या कहते है, ovulation यह भी question पुछा जाता है, कि ovary से ovum का निकलना peeholde from ovary is called, तो ovulation कहते हैं ovum से ovary से ovary का निकलना तीसरा question पुछा जाता है, कि ovulation कौन से दिन होता है तो M C के चाउदवे दिम होता है फिर आता है यह ओबम जो हुआ उसको कौन लेता है फैलोपियन ट्यूब से यहाँ पर इस पर मैं चोथा कोशन पूछायता है कि फर्टीलाइजेसन कहा होता है तो फर्टीलाइजेसन होता है फैलोपियन ट्यूब में अब फैलोपियन ट्यूब में फर्टिलाइजेशन हो गया फर्टिलाइजेशन के बाद यहाँ पर क्या बन जाता है जाइगॉर्ड बन गया यह जाइगॉर्ड बन गया ठीक है अब जाइगॉर्ड जो है वो यहाँ से चलता है यहां से चलता है और यहां से चल करके वो यहां किसकी uterus की ball से चिपक जाता है यह uterus की ball है uterus की ball से ऐसा जाइगोट चिपक जाता है यह आपन इसको दूसरे color से ले लेते हैं ठीक है अपन इसको यह जो है यह बन गया जाइगोट जाइगोट आया और वो कहा चिपक गया या यूटेरस की बॉल से चिपक जाता है जाइगोट का यूटेरस की बॉल से चिपक ना कहलाता है implantation देखो आपको यहाँ पर फिर questions आता है कि fertilization जो है fertilization से implantation कौन से दिन होता है जोखो जाइगोट बना यहाँ पर है लेकिन जाइगोट यहाँ नहीं रहेगा जाइगोट यहाँ से खिसक के आएगा और कहाँ पर आएगा वो यूटेरस में गर्भासय में जाकर के वो इंप्लांट होगा पहली बात कोश्चन पुछा जाता है इंप्लांटेशन किसे कहते ह इंप्लांटेशन कहलाता है कि इंप्लांटेशन या आरोपन किसे कहते हैं तो आरोपन किसे कहते हैं किसका किसे चिपकना जाइगोट का किसे चिपकना यूटेरस की बॉल से चिपकना क्या कहलाता है implantation कहलाता है अब जाइगोट यहाँ पर चिपक गया एक question पूछा याता है तो ठीक है implantation किसे कहते हैं समझ गए जाइगोट का uterus की wall से attach होना, गर्भासे की दीवार से गर्भासे की भिक्ती से attach होना, ये गर्भासे की दीवार है ये क्या है, गर्भासे की दीवार है इससे attach होगा जाइगोट और आपको पता भी है, कि जाइगोट जिससी attach होता है इस किरिया, इसको बोलते है placenta, ये क्या है placenta इसको क्या बोलते है, placenta ये जो है, इसको कहा जाता है placenta, जिसके द्वारा जाइगोट इूटेरस की बॉल से अटेच होता है नेक्स्ट कुछा जाता है कि इूटेरस जो यहाँ पर यह फर्टिलाइजेशन और इंप्लांटेशन के बीच कितना समय लगता है देखो यहाँ पर फर्टिलाइजेशन मालो यदि एक तारीक को हुआ है तो इंप्लांटेशन मालो एक जनवरी को हुआ है थीक है? तो इंप्लांटेशन हमेशा साथ जनवरी को होगा मतलब आप ध्यान रखना यहाँ से यहाँ तक आने में फर्टिलाइजेशन और इंप्लांटेशन के बीच का जो समय होता है वो लगभग 7 दिन लग जाते हैं 6-7 दिन लगते हैं तो यहां से fertilization और implantation के बीच का जो समय होता है वो होता है 6-7 दिन का तो एक question पूछा जाता है कि fertilization और implantation के बीच 7 दिन का समय लगता है तो fertilization और implantation के बीच 7 दिन का समय लगता है ठीक है तो यहां पर एक question तो किलिए यहां प्लांटेशन होता है वह कौन सी अवस्था में होता है आप लोगों को आपको बता दें कि यहां पर जो इंप्लांटेशन होता है वह एक अवस्था होती है जिसको कहा जाता है ब्लास्टूला ठीक है ब्लास्टूला और आपको यह बता दें मैमल के ब्लास्टूला को हम जनरली कहते हैं ब्लास्टोसिस्ट क्या कहा जाता है मैमल के ब्लास्टूला क कौन सी क्योंकि यहां तो जाईगोट है सिंगल सेल है तो यहां तक आते आते छे दिन में कुछ तो होगा तो छे दिन में क्या होता है डवलप्मेंट हो जाता है तो यहां पर जो डवलप्मेंट होता है वह बलाश्टूला से क्या बनेगा आपको पता है वह जाईगोट में कि तरहां ब्लास्टो मीर बनेंगे फिर जन्तों कर तỡू हो जहाता है तो यह हो गना फिर सबस्तों सब्सक्राइर गकिन ब्लास्टोक्राइल जन्तुiliar को इस जो कह लोग उती हां सब्सक्राइब करो स्क्राइब तो आते हैं ऐसे चता हैं जबद और just और यूछuleइफ़ होते हैं देखो एक था तुम में या मनृस में एक महिने में एक ही OVAM Releez होता है एक बार left OVRI एक बार right OVRI फिल left फिर right यहाँ जन्वरी में left तो फरबरी में right तो आपरेल में right तो ऐसा alternate liege होता है एक महिने में एक OVRI तो आगले महिने में दूसरी OVRI मेरी families का ऐसा काम है तो यहाँ तक बात संब्द में आ रहे हैं? आगे का भाग इसका छोडा होता है और इस पर ऐसे कुछ फिंगल लाइट प्रोजेक्शन पाए जाते हैं और इनको कहा जाता है फिंब्री क्या कहा जाता है फिंब्री किसे कहा जाता है जो यह दिखने है यह है फिंब्री यह क्या है फिंब्री बस में अब आपको मैं बता हूँ फिंगर लाइक प्रोजेक्शन है ऐसे फिंगर लाइक आप देखो ओबरी से ओबम फेका जैसे मालो य तो क्या करें हैं अपन गेंद को केच करने के लिए क्या चाहिए फिंगर चाहिए आप फिंगर को हटा दी फिर गेंद को केच करी करी नहीं पाएंगे बस नहीं आरी कि नहीं आरी तो यदि आपको गेंद को केच करना है तो फिंगर चाहिए तो यह जो होती ना इन में किसमें औरहे ईसको क्या कहा जाता है और इसका अगला भार होता है और उसको कैच करना? जैसे ही औरी से ओभुम्रेलीज हुए उसको catch करना पकड़ देना तो इसमें क्या होते हैं फिंगल लाइक प्रोजेक्शन पाए जाते हैं तो जैसी ओबम रिलीज हुआ और उसने उसको कैच करा कैच करके यहां पर वो ले लेता है अब हम आपको और बता देते हैं इसको हमने कहा ओभी डख्ट या फैलो पीन टूब क्या होता है महिलाओं की जो नस्वंदी होती है उसको हम बोलते हैं टू बैक टॉ क्या पागा है कई बार क्या होता है अपन कहते महिलाओं की नस्वंदी महिलाओं की नस्वंदी को बोलते हैं द्जू बैक क्टॉमी काट दिया ट्यूब को काटा कों से च्पिफ को काटा फैलवी ये तो यहां तक तो आएंगे और यहां से ओम तो ऑप्रिरी त्प्रिंग सं क्या हो गई सटाथ हैं यहां से उगन यहंगे तक आया जया आख हूँ मेंब्रेन को कहा जहता है हाइमन मेंब्रेन, क्या कहा जाता है, यह जो मेंब्रेन आपको दिख रही है, इस मेंब्रेन को बोलते हैं हाइमन मेंब्रेन, और हाइमन मेंब्रेन का काम होता है, हाइमन मेंब्रेन, और हाइमन मेंब्रेन का काम होता है, क्या काम होता है, यह जो है, यह सामा नवस्था में ज तो यह हो गया, अगर अपन कहें, आपन यूटेरस की अलग से देखेंगे, Obeduct की अलग से देखेंगे, और वेजाईना, सर्वेक्स, इन सबकी श्टक्चर अपन अलग अलग से देखेंगे अगले वीडियो में, यह तो अपन ने एक कॉमन वीडियो बताया है कि कैसे इसमे फ पसंद आया हो तो आप इसको लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें धन्नवाद